Hi, I'm Sharib Hashmi. Please subscribe to Siddharth uh, Kannan's YouTube channel now, right now. अभी तुरंत कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि यहाँ पर हमने बहुत ही हार्ट टू हार्ट कॉन्वर्जेशन किया है। देखिए, आपको मज़ा आएगा और दूसरे और भी बहुत सारे बेहतरीन इंटरव्यूज़ हैं और कंटेंट है, तो देखिए Siddharth Kannan का यूट्यूब चैनल कड़क है। <laughs>
अब इनको एक खिताब मिला है of being one of India's finest actors. पर फ्लैशबैक ले जाते हैं शारिब भाई। हाँ, फ्लैशबैक बहुत जरूरी होता है।
अरे बिल्कुल बिल्कुल, बहुत जरूरी।
हाँ, बहुत जरूरी। भाई साहब प्रोमोज लिखते थे और मैं वॉइस करता था for a music channel called ETC, जो आज के जमाने बहुत सारे बच्चे जानते भी नहीं होंगे, पर हम वहां काम करते थे।
हाँ हाँ हाँ।
फिर भाई साहब स्क्रिप्ट्स लिखते थे जहां पे एंकर्स होस्ट करते थे और इनके पंचेस बोलते थे और बीच बीच में ये अपना कैरेक्टर घुसड़ देते थे कि वो भी पॉपअप होते थे, है ना।
<laughs>
तो तुम उस वक्त राइटिंग कर रहे थे एक्टर बनने के लिए कि राइटर बन रहे थे राइटर बनने के लिए?
उस वक्त मैं आ, क्या कहते हैं, मैंने मैंने सोचा था कि मैं एक्टिंग करूँगा, पर मेरे एक दोस्त हैं राजुल मिश्रा, तो उनको कुछ राइटिंग का काम मिला और उन्होंने बोला कि यार ये ज़रा हेल्प कर देगा क्या साथ में। तो मैंने तो सिर्फ ऐसे ही लिखना लिखा साथ में उनके कुछ हेल्प करने के हिसाब से, बट ही सेड कि यार you have a flair for writing, you should you know consider writing as a career. और उनको कुछ और काम मिला तो हमने और लिखा। फिर रेंजी वर्गीस मेरे एक और दोस्त हैं, हम उनको कुछ ईटीसी का काम मिला तो उसने मुझे साथ में ले लिया। फिर मैं साथ में, हम तो धीरे धीरे मैं कब फुल फ्लेजेड राइटर बन गया मुझे पता ही नहीं चला, बट लेकिन अंदर कीड़ा तो था ही एक्टिंग का।
माने एक सप्रेस्ड एक्टर था जो बस सोच रहा साला मैं इसका पत्ता कब काटूं, ये एंकर को कब हटाऊं, हाँ साला इससे बेटर मैं कर सकता हूं।
तो हाँ, कब काटूं? <laughs> नहीं नहीं, तो मैं असल में हम जब नरेट करते थे रेंजी और मैं, तो सुरेश या और जो प्रोड्यूसर्स थे और जब सुरेश मेनन, उन लोग बोलते थे यार ये शारिब को ही करने दो, ये अच्छा बोल रहा है, ये रेंजी को करने दो, ये रेंजी अच्छा करेगा।
हाँ,
तो ऐसे कर करके एक्टिंग होने लगी। और एम टी वी फिर जब ज्वाइन किया तो वहाँ पर बहुत उन्होंने बकरा और दूसरे स्केच फनी स्पूफ्स और वो सब किया। तो वो जो मैंने एक्चुअली दबा दिया था कि मैं एक्टिंग के लायक नहीं हूँ और मेरा कुछ होने नहीं वाला है, वो सडनली धीरे धीरे फिर से मतलब वो सपना जो है बाहर फिर से उमड़ने लगा। <laughs> और बहुत लेट, फिर भी बहुत टाइम लगाया मैंने इसको ये डिसीजन लेने में कि ये है मेरा मतलब एक्टिंग इज़ माई कॉलिंग।
कॉलिंग।
ये मुझे पता चला मतलब 2008 के आखिर में, और फिर मैंने नौकरी छोड़ी और लग गया फिर धंधे पे। ऑडिशन डोर टू डोर, जैसे लोग सेल्समैन जाते हैं ना डोर टू डोर, तो हमारे ऑडिशंस ऐसे ही शुरू होते हैं <laughs> एक्टर्स के, आ, सारे वो आराम नगर में और श्रीजी में जाओ, दरवाज़ा खोलो
तो लाइनों में खड़े रहना।
लाइनों में एक एक घंटे लाइन लगाई है भाई। कोई बड़े ब्रांड का अगर ऐड हो तो खतरनाक भयंकर लाइन लगती है।
और इज्जत का फलूदा भी करते थे लाइन में क्या?
लाइन में इज्जत का फालूदा नहीं होता था, लेकिन लाइन है तो लाइन में खड़े दो घंटे तो इज्जत का फालूदा वहीं हो गया।
<laughs> पर एक चीज ये भी होता है ना, मान के चलो आप 28वें नंबर पे हो लाइन में, 100 लोग खड़े हैं, पता चला 20वें इंसान के बाद खत्म कर दिया, तो आप जाते हो।
हाँ, पे ही खत्म कर दिया। ये तो होता ही था, ऐसा भी होता था कि अरे नहीं अब रहने दो, तो अब क्या करें, अगर मना कर दिया तो क्या करेगा आदमी, वापस चले जाओ और क्या। तो ऐसे तो बहुत सारे मतलब ह्यूमिलिएशन के घूंट किए हैं।
बताओ ना, मुझे सुनना है, क्योंकि आई वांट टू फील कि क्या ये मेरे साथ ही हुआ है, कोई और हम सफर है कि नहीं।
<laughs>
हाँ,
नहीं नहीं, ऐसा तो कई बार मतलब जब ए, मैं, मैंने इनफैक्ट एक ऑडिशन दिया था जो जिसको लेके मैं इतना ज़्यादा एक्साइटेड था, क्योंकि जब मैंने ऑडिशन दिया तो वहाँ जो मेरे साथ में जो दूसरे एक्टर्स थे जो उसी कैरेक्टर के लिए ऑडिशन देने आए, उन लोगों ने तालियां बजाई। <laughs> और जो कास्टिंग डायरेक्टर थी अवनी पारिख, उन्होंने कहा कि ऐसा मेरे करियर में पहली बार हुआ है कि जो एक्टर्स सेम कैरेक्टर के लिए आए हैं ऑडिशन देने, वो दूसरे अपने कंपेटिटर के लिए ताली बजा रहे हैं, बट फिर भी मुझे वो रोल नहीं मिला। <laughs> तब एक ऐड के लिए था।
और वो फिल्म के लिए था, और कारण क्या बोला गया था कि आ, नहीं मिला तुम्हें ये रोल?
कारण मतलब आई आई दे सेड कि मैं थोड़ा ज़्यादा स्वीट लग रहा हूँ या फॉर द पार्ट, और शायद वैसा कुछ उनको थोड़ा और शक्ल से भी थोड़ा मीन बंदा चाहिए था। <laughs>
मैंने तो बहुत मीन देखे हैं इसको भाई, पर आज के जमाने, हाँ,
तो तो उस तरीके से वो चला गया। लेकिन अभी मैंने कल मीन वाला अवार्ड लिया एक best negative, best negative actor.
Vikram Vedha best villain.
हाँ
But भाई 2008 में तुम एक मिडिल क्लास फैमिली से आते हो,
हम्म, बिल्कुल भाई, एकदम साधारण।
तो 2008 में सब चीज छोड़ना, माने रोजी रोटी हो रही है राइटिंग के थ्रू, ईटीसी वगैरह लिख रहे हो, पैसे ठीक ठाक आ रहे हैं,
या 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 बिल्कुल बिल्कुल। उस वक्त जब मैंने जॉब छोड़ा तब मैं एक बॉलीवुड चैनल था, जैसे जूम है वैसे इमेजिन शोबिज एक एनडीटीवी इमेजिन के अम्ब्रेला में एक चैनल था, तो उसका मैं क्रिएटिव हेड था तब।
मुझे याद
तो नौकरी और अच्छी थी, पैसे और अच्छे थे, और शादी भी हो चुकी थी, बच्चा भी हो चुका था, लेकिन तो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी ज़्यादा थी। तब मैंने छोड़ा, तो वो बहुत ज़्यादा, क्योंकि अकेला बंदा अगर छड़ा है और वो निकलता है स्ट्रगल करने, तो फिर भी उतनी तकलीफ़ नहीं है। ठीक है, घर से कुछ पैसे भी आ जाते हैं, या अगर नहीं आ घर पर देने होते हैं तो वो अलग तकलीफ़ है। बट अगर आप एक परिवार के साथ इस उम्र में जब लोग तकरीबन सेटल होने लगते हैं, मतलब मैंने तैंतीस की उम्र में शुरू किया ऑडिशन देना, तो वो मेरे लिए थोड़ा मतलब बहुत मेरा असली स्ट्रगल वो था कि परिवार को भी मतलब ठीक से रखना है, जो लाइफस्टाइल अच्छी जी रहा था मैं उसको भी मेंटेन करना है, तो वो उसमें मतलब मैं मतलब काफ़ी टूट गया था फाइनेंशियली बुरी तरह से।
भाई ये जानना चाहता हूं कि बीवी बच्चा नो काम। उस वक्त तुम्हारी मोहतरमा ने तुमसे बिंदास बोला कि नौकरी छोड़ के acting के लिए ऑडिशंस करो,
तो मेरी बेगम ही थी जिन्होंने सपोर्ट किया था और वही मेरे साथ में खड़ी थी और उन्होंने ही बोला था कि बिंदास, अगर this is what you want to do in your life and this if this is your dream then I am with you, और जाइए आगे बढ़िए और मतलब जी मतलब जा सिमरन जा जी ले अपनी ज़िंदगी बोल दिया।
पर आपकी मोहतरमा, उनका नाम क्या है?
नसरीन,
नसरीन। तो नसरीन जी वो खुद कुछ काम करती थी कि घर कौन चलाता था?
वो होम मेकर हैं और बच्चा होने के बाद में उन्होंने जॉब छोड़ दिया था, मतलब she was into insurance, थोड़ा कॉर्पोरेट जॉब था उनका।
है,
और बट जब ऐसी जब एक पॉइंट आया था जब बहुत सारे ख़त्म हो गए थे सारे रास्ते, पैसे जितने थे, सेविंग सब ख़त्म हो गई थी, तो उन्होंने तो मुझे हेल्प करने मतलब घर को सपोर्ट करने के लिए फिर उन्होंने नौकरी फिर से दोबारा कर ली। तो तब और फिर मतलब फिर बच्चा भी था, घर भी था, नौकरी भी थी, वो पता नहीं कैसे मतलब she was dabbling in all of this together.
वाह।
तो <laughs> I really hats off to her.
तो यानी कि आपकी मोहतरमा घर चला रही थी और आप संघर्ष कर रहे थे बाहर, उनका एक अलग संघर्ष चल रहा था, आपका एक।
जी यस, बिल्कुल बिल्कुल, हम दोनों ही संघर्ष कर रहे थे। हमारी मतलब कुर्बानियाँ दोनों ने दी। मतलब मेरे लिए तो मेरे हिसाब से अगर मैं, अगर वो पहले मना कर देती तो मैं आगे बढ़ ही नहीं पाता। अगर उन्होंने पहले ही बोल दिया होता कि यार आ, <clears throat> क्यों कर रहे हो ये सब और ये वो, अच्छा खासा नौक, अच्छी नौकरी चल रही है, अभी अभी घर लिया है, क्यों ये सब, बट उन्होंने जिस तरीके से मुझ में भरोसा दिखाया, जिस तरीके से मुझ मुझको सपोर्ट किया, मुझको एनकरेज किया, तो मतलब मुझ में और जोश आया उस बात से और ज़्यादा हिम्मत आई। तो अगर वो पहले ही मना कर दी थी तो मैं ये भी एक यहाँ पर आपके साथ बैठा ही नहीं होता।
तुम्हारे ब्रेकडाउन मोमेंट्स हुए थे?
ब्रेक डाउन मोमेंट्स तो यार कई बार आए थे लाइफ में। इनफैक्ट एक पॉइंट ऐसा था, मैं ये एक मॉल के बाहर बैठा था, इनऑर्बिट मॉल था शायद, और अगले दिन कहाँ से खाना आएगा वो समझ में नहीं आ रहा था मुझको। जितने दोस्तों से जितना उधार ले सकता था, रिश्तेदारों से सब ले चुका था, और और फिर से मतलब उस वक्त ना मन नहीं था यार कि और किसी से कुछ मांगूं, और मैं फ़ोन लेके बैठ गया कि किसको फ़ोन घुमाऊं, किसको फ़ोन घुमाऊं जिससे काम मिले, कुछ राइटिंग का काम मिल जाए। और मैंने पहला फ़ोन लगाया वैभव मोदी को, जो जो मेरे एम टी वी के टाइम के बहुत अच्छे दोस्त हैं, और वो उस वक्त <clears throat> आ, उनको फ़ोन लगाया तो वो एक नया शो शुरू कर रहे थे, रियलिटी शो ज़ोर का झटका फॉर NDTV Imagine. तो मैंने बोला भाई मेरे को काम चाहिए यार, बहुत पैसों की ज़रूरत है और ये वो। और उन्होंने तुरंत मुझे बोला कि आजा, थोड़े पैसे भी ट्रांसफ़र कर दिए तुरंत। तो वो अगर मतलब आ, मुझे पता नहीं वो उस वक्त मुझे सबसे पहले नंबर मैंने ऐसे वो किया कि यार किसको लगाऊं, और मैंने वैभव को फ़ोन लगाया और तुरंत काम हो गया। तो जैस ज, मतलब मैंने I am on my lowest low, ऊपर वाला एक ऐसा हाँ कुछ भेजता है कि मतलब वो कभी मतलब काम जो है ना रुकता नहीं है।
फरिश्ता।
और हमेशा मैं इसीलिए मैं कभी नहीं बोलता कि अरे यार मैंने बहुत ये किया और मैंने क्या यार लाइफ है। मैंने हमेशा उस चीज़ को पॉजिटिवली देखा है कि यार एक दिन तो पब्लिक देखेगी कि अपने पास टैलेंट है, उसकी उसकी कमी नहीं है। <laughs> टैलेंट भरपूर है, खाली वो टाइम की बात है, आज नहीं तो कल वो मौका मिलेगा और लोग सराहेंगे और तब तक ऊपर वाला देख रहा है। लेकिन हाँ, कर्जे भी चढ़ते गए, वो अलग बात है।
तो कर्जे चुका पाए इवेंचुअली?
हाँ हाँ, अब तो सारे, अब जाके फाइनली सारे कर्जे चुका दिए।
अरे अभी तो तुम भाई खुद का एक मन्नत बना सकते हो, अब क्या यार, आपको तो मैं नहीं, पर उस वक्त लोग जो जो थे, जो पैसे मांगते थे, घर पे पहुंच जाते थे या फोन पे?
<laughs> नहीं नहीं नहीं,
क्योंकि एक जमाना भी था, उस जमाने में लोन के लिए लोग मुश्तंडे आ जाते थे।
आई नो नहीं, लेकिन मैंने मैंने लोन सिर्फ उन्हीं से मांगा जिनसे मतलब मैं मांग सकता था, क्योंकि मांगना भी एक ऐसी चीज़ है ना, जब वो आप अपनी थोड़ी सी रिस्पेक्ट खो रहे हो या जो भी कर रहे हो, थोड़ा आप अपने एक क्या कहेंगे डिग्निटी को थोड़ा सा डाउन कर रहे हो, तो ये चीज़ आप सिर्फ उन्हीं के साथ कर सकते हो जो आपके करीब हैं या जो आप जिनके सामने आप एकदम नंगे हो सकते हो। तो मैंने सिर्फ अपने करीबी दोस्तों से या अपने रिश्तेदारों में जिन जो मेरे मतलब करीब हैं, सिर्फ उनसे मांगा था और किसी से नहीं मांगा जिससे जो मतलब फ़ोन करके बे, लोग भेजे या गुंडे बुलवाए। <laughs> तो वो वो वाला काम मैंने नहीं किया। और थैंकफुली मेरे किसी दोस्त ने मुझे मतलब बोला नहीं कि अरे कभी भेजेगा पैसा कभी देगा। <laughs> हाँ
बट भाई बहुत अक्सर ये होता है, एक मेल ईगो होता है भाई, ठीक है, ईगो, जहां आदमी बोलता है यार वाइफ कमाए ठीक है, पर वाइफ की कमाई पे मैं जीऊंगा नहीं।
हाँ, यस यस बिल्कुल, हम्म
होता है कभी बार आता है लोगों में, तुम्हारे अंदर वो आया था,
बिल्कुल आता है। आ, मेरे अंदर ऐसा आया नहीं, मैं वैसे उस हिसाब से काफ़ी प्रोग्रेसिव हूँ। मैं तो चाहता हूँ कि अगर बेगम काम करती रहे और मैं घर पे आराम करूँ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, मैं बच्चे भी संभाल लूँगा, खाना बनाने नहीं आता उसके लिए हम एक हाउस हेल्प रख लेंगे। तो मुझे मैं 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 मतलब I am all for you know women going to work and earning and क्या कहते हैं उसको, घर चलाएं, सब कुछ, मतलब वो मुझे उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। मैं उल्टा, मुझे तकलीफ ये हो रही थी कि मैं कुछ कंट्रीब्यूट नहीं कर पा रहा था, उसमें भसड़ थी मुझे, उनके कमाने से ज़्यादा मेरे ना कमाने से प्रॉब्लम थी।
उसमें उसमें भसड़ थी,
और इस वजह से मैंने एक बार उनको पूछा भी था कि यार मतलब ये सब मेरे ड्रीम्स वीम्स के चक्कर में साला तुम लोगों की मैंने बैंड बजा दी यार, मतलब सारे कर्जे चढ़ गए, साला घर खरीदा था वो भी बेच दिया, तुम्हारे घर भी बेच दिया, जेवर वेवर सारे बेच दिए, अब क्या मतलब ये मेरे एक ड्रीम की वजह से तुम सब लोग आ, वो हो रहे हो, यू नो सफ़र कर रहे हो।
घर भी बेच दिया।
तो उन्होंने कहा था कि आज एक बार बोला ये, इसको दोबारा मत बोलना, क्योंकि जो भी सैक्रिफाइसेस या कुर्बानियाँ तुम दे रहे हो वो तुम अकेले नहीं दे रहे हो, हम सब तुम्हारे साथ में हैं, और अगर तुम ये बोलोगे कि ये गलत किया तो हम सब की कुर्बानी वेस्ट हो जाएगी। एटलीस्ट हाँ यस,
माने उनके लिए ये जॉइंट ड्रीम था। जैसे मुझे लगता है शायद जब आप acting कर रहे हो तो आपकी मोहतरमा, आपका आपका बच्चा, आपकी फैमिली, वो सब, तो उनको लगता है कि वो स्क्रीन पर है ना।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, आपने एकदम करेक्ट बात बोली। और फिर उन्होंने यही कहा कि यार अगर कुछ नहीं भी होता है आगे चलकर, एटलीस्ट इस चीज़ का, इस चीज़ की तसल्ली रखो कि तुमने कोशिश तो की लाइफ में अपना सपना पूरा करने की। कई लोग वो भी नहीं कर पाते हैं, तो एटलीस्ट इतनी हिम्मत दिखाई तुमने, अपनी ज़िंदगी के इतने साल दिए, लोग ये भी नहीं कर पाते हैं, एटलीस्ट तुमने ये तो किया, तो इसका तो, इस चीज़ की तो तसल्ली रहेगी। मेरे भाई
आ, भाई जो पहला जो ब्रेक था उसमें पैसे मिले थे कि नहीं? कि मैंने सुना है, सॉरी मैंने सुना कि जब पहला ब्रेक होता है तो लोग कहते हैं रोल दे देंगे भाई साहब, पैसे नहीं देंगे।
पहला जो, हाँ पैसे मिले थे, बहुत कम मिले थे, लेकिन मिले थे। तो जैसे मैं जब नौकरी कर रहा था उसी दौरान मैंने दो फिल्में की थी, स्लम डॉग मिलियनेयर और हाले दिल, जिसमें छोटे-छोटे से वो थे। और मतलब वो था कि एक दोस्त ने बोला कि ऑडिशन पे जा, मैंने मैं हुआ सेलेक्ट हो गया, ऑफिस से छुट्टी ली, मैं वापस, I had no inclination of you know pursuing it as a career, बिल्कुल दूर दूर तक वो नहीं था। तो जब मैंने ऑडिशन देना शुरू किया तो जो सबसे पहला काम मिला तीन साल बाद वो था Jab Tak Hai Jaan, और उसके मुझे दो लाख रुपए मिले थे, मुझे आज भी याद है, वो तो मैं भूल नहीं सकता।
दो लाख रुपया और कितने दिन की शूटिंग थी?
<laughs> दो लाख रुपए मिले थे, मतलब एटलीस्ट ट्वेंटी डेज का था। और मैं, मेरे लिए तो वो मैं, मैंने कोई उनके मोल भाव करने का वही नहीं था, मैंने बोला आप जो देंगे, नहीं भी देंगे तो मैं खुशी खुशी शूट पर हाजिर हो जाऊंगा। <laughs>
तुम्हारी twenty thousand rupees per day,
हाँ ऐसा ही कुछ, तो which was not bad, या two thousand twelve, not bad, या या
not bad at all. और कौन सा ईयर था ये शायद? It's not bad for that time यार। और और वो तुम्हारा पहला acting का,
बड़ा काम, पहला acting का काम था, और सीधा मुझे Jab Tak Hai Jaan मिली थी। और उसके तुरंत बाद फिल्मिस्तान, जिसमें मैंने मेन लीड प्ले किया,
उसमें तो तुम्हारे वो तो अंगार बचा दिया तुमने भाई यार।
उसके, उसके लिए मुझे डेढ़ लाख मिले थे। <laughs> हाँ, जो वो बीस दिन का काम था और उसमें मैं बीस के बीसों दिन था।
अच्छा, और वो कितने दिन की शूटिंग है? ओके <laughs> ओ गॉड, तो तुम्हारे बहुत सारे सॉलिड फिल्म्स हैं, Jab Tak Hai Jaan, सीरीज, family man, फिल्मिस्तान, तुम अभी Tarla कर रहे हो, the list is never ending, अभी वैसे होने लग गया है।
<laughs> या या
वो कौन से एक दो प्रोजेक्ट्स हैं जिसने नॉट ओनली तुम्हारी जिंदगी बदली भाई, बट तुमने लाइफ के बारे में बहुत कुछ सीखा?
अरे टू फिल्म्स, अगर दो प्रोजेक्ट्स बोलूँ तो मैं, एक तो सबसे पहले फिल्मिस्तान है। मेरा, मेरी लाइफ जो है, मतलब लोगों ने पहली बार जब मुझे पहचाना, मेरे काम को रिकग्नाइज़ किया, वो फिल्मिस्तान था, क्योंकि Jab Tak Hai Jaan से भी मुझे लोगों ने पहचाना, अप्रिसिएशन भी मिला, लेकिन फिल्मिस्तान क्योंकि I was playing the main lead और कहानी पूरी मेरे इर्द गिर्द थी, तो उससे मुझे अवॉइड करना <laughs> मुश्किल था। और फिल्म वाकई बहुत अच्छी प्यारी बनी थी, उसे नेशनल अवार्ड मिला बेस्ट हिंदी फिल्म का, और मैंने वो सेरेमनी अटेंड की जब हमें नेशनल अवार्ड मिला था, और वो इतना प्राउड मोमेंट था ना जब नितिन कक्कर जो फिल्म के डायरेक्टर हैं, जब वो अवार्ड लेने गए प्रधान राष्ट्रपति जी से, ओह कमाल कमाल, <clears throat> वो मैं कभी ज़िंदगी में नहीं भूल सकता।
हाँ,
उसने मेरी ज़िंदगी में एक बहुत ख़तरनाक चेंज, वो एक बदलाव लेकर आया उस फिल्म, मतलब फिल्मिस्तान से।
बदलाव इन टर्म्स ऑफ इंडस्ट्री आपको नोटिस करना या फिर आम आदमी उठकर कहना अरे यार शारिब भाई सेल्फी, क्या था या दोनों?
नहीं, आम आदमी का सेल्फी थोड़ा थोड़ा मुझे उसके लिए वक्त लगा, क्योंकि फिल्मिस्तान जो थी थोड़ी नीश फिल्म थी, उसकी रीच बहुत ज़्यादा मतलब पहुंच, ज़्यादा लोगों तक तब वो पहुंची नहीं थी। लेकिन जितने भी लोगों ने देखी थी फिल्म, मतलब वो जितनी भी लिमिटेड ऑडियंस थी, वो फिल्म के बहुत डाई हार्ड फैंस हैं। और वो मुझे, हम जब फिल्म फेस्टिवल्स में जाते थे तो आ, मैं हम कोरिया में थे, साउथ कोरिया में, बुसान फिल्म फेस्टिवल में, और एक स्क्रीनिंग हो गई थी और हम रास्ते पर ऐसे ही वॉक कर रहे थे, तो एक कोरियन बंदा आया और उसने वो मुझे आके एकदम हक कर दिया, सनी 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 आ योर मूवी आ, ऐसे करके <coughs> वो जिस तरीके से उन्होंने रिएक्ट किया ना, ना उनको हमारी भाषा आती ना हमको उनकी भाषा आती है, लेकिन वो सिर्फ वो कहानी से वो जिस तरीके से वो जुड़े थे और वो ऐसे गले लगे जैसे वो मुझे जानते हैं, क्योंकि वो कैरेक्टर भी ऐसा था सनी अरोरा कि आप मतलब उसमें अपनी झलक आपको नज़र आती है, तो वो ऐसे गले लगा और मैं भी उससे उतने ही दिल से मैंने भी मतलब अप, भाई को गले लगाया, और वो वो बहुत ही ओवरवेलमिंग एक्सपीरियंस था मेरे लिए। <clears throat> और धीरे धीरे अवार्ड्स में मैं सारे अवार्ड्स में नॉमिनेट हुआ था फिल्मिस्तान के लिए, हाँ, और स्क्रीन मुझे मिला भी था, screen award for best actor in a comic role.
मुझे याद है, हाँ।
लेकिन जो वो सेल्फी लेने वाला वो वो चीज़ हुई फैमिली मैन से <laughs> क्योंकि <clears throat> फिल्मिस्तान के बाद पता नहीं मुझे लगा था कि भाई अब तो हो गया, अपन पहुंच गए <laughs> अब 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 वाट आ गया।
मतलब आ गया वट आ गया भाई, हाँ।
बट लेकिन साला वो पता नहीं क्या था, डेस्टिनी टाइम या ऊपर वाला थोड़ा और मुझे मतलब तपाना चाहता था और अच्छे से मतलब तराशना चाहता था, थोड़ा और पिघलाना चाहता था लोहा। <laughs> तो मेरे ख्याल से तो तीन साल और सडनली मतलब जो मैं कुछ अच्छी फिल्में साइन की थी वो शुरू होने से पहले ही बंद हो गई, या कुछ आधे में अटक गई, या अगर जो बन गई तो रिलीज़ नहीं हो रही है। और टाइम फिर गुजरता गया, साल का दो साल हो गया, दो साल का तीन साल हो गया।
यानी कि फिल्मिस्तान जिसके लिए तुम्हें नेशनल अवार्ड मिला, इज्जत मिली, ऑफ कोर्स, माने तुम्हें मिली तो फिल्म को मिली, फिल्म को मिली तुम्हें मिली, बात वही है।
फिल्म को, हाँ। हाँ, <coughs>
बट फिर तुम बेरोजगार ऑलमोस्ट हो गए तीन साल के लिए, माने back to square one almost.
yes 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 yes, back to square one.
अरे शिट, फिर
तो वो वो टाइम मेरे लिए ज़्यादा मुश्किल था क्योंकि फिल्मिस्तान के पहले मैंने कोई सक्सेस देखी ही नहीं थी।
तो जब फिल्मिस्तान लाइफ में हो गई, भले मतलब बहुत बड़े पैमाने की कामयाबी नहीं थी, लेकिन मेरे लिए वो बहुत बड़ी सक्सेस थी फिल्मिस्तान। तो उसके बाद जब फिर से लोग गायब होने लगे और फिर से मीडिया मतलब फिर पहचानने लगा, ढूंढ पहचानने की कोशिश करने लगा कि ये कौन आया है। जब मैं कोई मीडिया इवेंट पे जाता था और आके ऐसे ही गुजर जाता था और कोई बोलता भी नहीं था, और फिल्मिस्तान के वक्त थोड़ा सा लोग सर बुला लेते थे, रुक जाता था। तो वो फिर से गायब और फिर ऑडिशन करना पड़ रहा है, फिर से मतलब वो चक्कर काटो मैं, और पैसे फिर ख़त्म होने लगे। यहाँ तक कि मतलब फिर मेरे जो आ, मेरे मेरे साले साहब हैं यूएस में, उन्होंने बोला तो बॉम्बे इधर आ जा, यूएस आ जा, यहाँ पे तेरे को सेटल कर देता। अब कर लिया, Shah Rukh Khan के साथ काम कर लिया, अब भी कुछ नहीं हुआ तो क्या होएगा।
तो माने Shah Rukh Khan के साथ काम करने के बाद फिर से बेरोजगार,
<laughs> हाँ मतलब अब ये मैं क्या कहते हैं उसको, लोग जो आम लोगों की जो एक मेंटालिटी होती है ना कि अरे अगर मतलब एक इतने बड़े स्टार के साथ में अगर आपने काम कर लिया तो फिर तो मतलब सब कुछ हो ही गया।
नैया पार।
हाँ, लेकिन ऐसा सबकी अपनी लाइफ होती है, सबकी अपनी जर्नी होती है, सबकी अपनी डेस्टिनी होती है। तो आ, वो आपको अपने हिसाब से अपनी इंडिविजुअल जर्नी आपको तय करनी पड़ती है। और मैं उस सफ़र में निकल पड़ा था, मुझे अब कोई और काम नहीं करना था और मेरा फोकस वहीं था।
इस वक्त क्या रिजेक्शंस मिल रहे थे? पहले तो मैं समझ रहा हूं क्योंकि तुम नए हो, तुम राइटर हो, तुम रिजेक्शंस फेस कर रहे हो क्योंकि जानता ही नहीं है ना कोई तुम क्या कर रहे हो क्या।
हाँ, करेक्ट करेक्ट।
पर यहां तो थोड़े बहुत लोग इंडस्ट्री में तो जानने लगे, तो अब क्या रिजेक्शन हो रहा था तुम्हारा
अब देखिए हर जगह पर अलग अलग लेवल का क्या कहेंगे उसको, अलग अलग लेवल की जद्दोजहद होती है। अब यहाँ पर मुझे ऑडिशंस जो हैं वो बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स में बड़े रोल्स के लिए हो रहे थे और वहाँ पर मैं शॉर्टलिस्ट भी हो रहा था, लोगों से काफ़ी चीज़ें बातें आगे बढ़ती भी थी। लेकिन अब वहाँ पर भी कंपटीशन है ना, वहाँ पर भी लोग हैं <clears throat> तो कोई और अच्छा सेलेक्ट हो जाता था या किसी ज़्यादा नाम वाले ने पहले ही हाँ कर दिया तो बोला यार ही इज़ रेडी, तो फिर तो वहाँ पर अपनी ज़रूरत नहीं हो, मतलब हमको फिर अलविदा कर देते थे। तो ऐसे करके जो है उस वजह से रिजेक्शंस होते थे। तो इस बार मतलब क्या कहते हैं उसको, जो रिजेक्शन है वो पोलाइट तरीके से ज़्यादा होता था <laughs> इज्जत के साथ मना किया जाता था।
इज्जत के साथ।
तो वो सब
पर कभी ऐसा तुमको मिला है बहुत ही वाहियात एक्सक्यूज रिजेक्शन के लिए? माने तुम्हें बोल दिया तुम कर रहे हो कर रहे हो और सडनली पता चला कुछ हुआ नहीं और बोल रहे अच्छा ये एक कारण था भाई।
नहीं, हाँ मुझे एक के लिए किसी ने बोला कि काफ़ी चीज़ें आगे बढ़ गई, फिर बाद में बोला कि अरे हम ना थोड़ा एक यंग टाइप का कैरेक्टर, थोड़ा यंगर ढूंढ रहे थे। तो जब यंगर ढूंढ ही रहे थे तो फिर अब तक मेरे साथ में क्यों बुलाया क्यों और इतना, तो वो ऐसे करके कोई ना कोई, वैसे ज़्यादातर लोग एक्सक्यूज़ भी नहीं देते हैं और कोई फ़ोन भी नहीं करता है कि आपका नहीं हुआ है, हमको पूछना पड़ता है <laughs> कि हो गया क्या।
बुलाया क्यों?
अब धीरे धीरे लोग प्रोफेशनल हो रहे हैं, लोग मेल करते हैं, फ़ोन करके बोल देते हैं कि सर नहीं हुआ। तो बट मुझे ऑडिशन देने में भी कोई ऐतराज़ नहीं है, रिजेक्शन में भी अब कोई ऐतराज़ नहीं है।
भाई आ, तुम्हारी मोहतरमा को ओरल कैंसर भी हुआ था राइट?
जी।
परिवार पे बहुत बहुत टफ हुआ होगा उस वक्त कि नहीं?
वो बहुत बहुत ज़्यादा टफ था। उसके बाद हमारी लाइफ काफ़ी बदली। थैंकफुली, मतलब पता नहीं मैं ये कैसे बोलूँ, ये क्या अजीब सा ऊपर वाले का खेला है। जब उनको कैंसर हुआ, जब ऑपरेशन हो गया और <clears throat> तब से मेरा काम अच्छा होना शुरू हुआ। <laughs> तो और मुझे मतलब फैमिली मैन मिला, असुर मिला, और फैमिली मैन जब रिलीज़ हुआ तब इट क्लिक्ड लाइक हाउ, मतलब, और उसने पूरी ज़िंदगी बदल दी मेरी। तो मैं मतलब करियर वाइज चीज़ें मेरी अच्छी होने लगी, लेकिन उनको मतलब कैंसर ने जकड़ लिया और तब से मतलब काफ़ी जिस तरीके से उन्होंने अपनी लाइफ मतलब जी है, वो एक तो वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग विल्ड हैं और बहुत करेजियस और बहुत हिम्मत है उनमें। जब भी चार बार सर्जरी हो चुकी है, लेकिन जब सर्जरी होती है उसके चार पाँच दिन में वो मतलब खड़ी हो जाती हैं। और मैंने इतना मतलब क्या कहेंगे उसको, इतनी हिम्मत मैंने किसी औरत में नहीं देखी जितना उनके अंदर जो एक वो एक जीने की चाह कि यार मतलब मेरे को अपने बच्चों के लिए करना है, तुम्हारे लिए करना है, बहुत कुछ करना है, और तो वो आ, मैंने किसी में नहीं देखा है ऐसा। तो मैं <clears throat> इनफैक्ट जब वो ऐसा टाइम होता है जब उनको हमें संभालना चाहिए, हम सारे उस वक्त टूट जाते हैं और वो हमको संभालते कि अरे हो जाएगा, सब सही हो जाएगा, आई एम फाइन। तो ये बात तो मतलब बहुत कि क्या बताऊँ अभी <laughs> बहुत सारा मुश्किलें भी हो रही थी, साथ में कुछ चीज़ें अच्छी भी हो रही थी, ऊपर वाला कुछ देता है कुछ लेता है, तो वो साथ में बैलेंस भी हो रहा है, और तो हर तरीके से हर हाल में जीना आदमी सीख ही लेता है मेरे ख्याल से। एक
पर जब तुम काम करने जा रहे थे, मोहतरमा अनवेल है, हालाँकि उनका एक बहुत पॉजिटिव अप्रोच है जो तुम में भी है, उस वक्त दिमाग में तो ये चल रहा होगा राइट?
हाँ, हाँ
रोल्स पे कैसे फोकस करते हो तब?
यार क्या करें, अब काम है तो है, मतलब अगर क्योंकि एक तो बड़ी मुश्किल से काम मिला है, उसमें अगर आप ईमानदारी नहीं दिखाएंगे तो फिर आगे और काम नहीं मिलेगा। और लोग वो कैमरा कैमरा ऐसी चीज़ है ना, ये हर चीज़ पकड़ लेता है। अगर आप थोड़ी सी मतलब, जबकि ये काम जो है झूठ का है <laughs> हम झूठ दिखा रहे हैं, लेकिन उसको बहुत ईमानदारी से करना पड़ता है <laughs> और उस ईमानदारी में अगर हम थोड़ा चूक जाते हैं ना, तो ये कैमरा बहुत मतलब शातिर है, ये पकड़ लेता है। <laughs> तो उस वजह से जब हम कैमरे के सामने जब काम करने जाते हैं और जब एक कैरेक्टर किरदार प्ले कर रहे हैं, तो पूरी ईमानदारी के साथ जितनी मतलब हम मेरी हैसियत है या जितनी मेरी काबिलियत है, मैं अपना हंड्रेड परसेंट देने की कोशिश करता हूँ, चाहे जो भी पीछे हो रहा है।
आ, अब क्या करें, वो दैट इज़ लाइफ। <laughs>
तो यानी कि आप जाते थे, आपके दिमाग में वो चल रहा था, but you still give it 100%, right?
Absolutely.
But, but बच्चे पर क्या बीत रही थी? क्या ये कितने साल का आपका लड़का है लड़की है?
बेटा है और बेटी है। बेटा, हाँ, बेटा 16 साल का है और बेटी नौ साल की है।
और दो है क्या?
तो बेटा फिर भी जब फर्स्ट टाइम हुआ था 2018 में, तब वो थोड़ा सा फिर भी समझदार था, थोड़ा सा बड़ा हो गया था। बेटी ज़्यादा छोटी थी, तो आ, बेटी को लेकिन बट इन सब चीज़ों की वजह से ना जब उन्होंने धीरे धीरे देखना तो शुरू कर दिया कि ऐसा सब हो रहा है मॉम के साथ में, और जब जब वो हॉस्पिटल से आती थी तो थोड़ा मतलब कमज़ोर हो जाती थी, काफ़ी वीक हो जाती थी, और कुछ यहाँ से काट दिया, यहाँ से फेस पूरा चेंज हो गया। तो वो धीरे धीरे जब वो देखने लगे, पता नहीं वो एक अपने आप उनमें एक मेच्योरिटी भी आ गई चीज़ें समझने की। तो मेरे ख्याल से बहुत मेरे बच्चे बहुत सुलझे हुए हैं, खासकर मेरा बेटा वो बहुत ही सुलझा हुआ बच्चा है। बेटी मेरे जैसी फुल मस्तीखोर है, उसे <laughs> कुछ फ़र्क नहीं पड़ता दुनिया से। <laughs> तो वो बट बेटा काफ़ी सुलझा हुआ है, और मेरे ख्याल से जो उसने देखा है शायद उस वजह से ही उसमें वो एक मेच्योरिटी आई है। तो हाँ, ये है कि वो कभी सैड या मोरोस ये सब नहीं हुए, बट उन्होंने इन सब चीज़ों से क्या कहें, मतलब थोड़ा एक मेच्योरिटी गेन की। <laughs>
आ, अब वाइफी का हेल्थ कैसे है भाई?
अभी माशाल्लाह काफ़ी सही है, मतलब मस्त। <laughs> अल्हम्दुलिल्लाह, दुआ करो बस कि ऐसे ही तंदुरुस्त रुष्ट पुष्ट रहें एकदम।
मस्त है ना? हमेशा मेरे भाई, हमेशा हमेशा हमेशा।
<laughs>
एंड मैं प्रे करता हूँ तुम्हारी फैमिली और तुम्हारे बच्चे और तुम हमेशा ऐसे खुश रहो, स्वीट रहो। You keep making us proud as well.
अरे
ये शाहरुख, ऋतिक रोशन, Manoj Bajpayee, लिस्ट बड़ी लंबी है जिनके साथ तुमने काम किया है, राइट?
थैंक यू मेरे भाई।
क्या अभी कह सकते हो ये लोग तुम्हारे दोस्त बन गए कि नहीं?
दोस्त मेरे आ, आ, जो आपने नाम गिने उनमें मैं अगर किसी को दोस्त मानूँगा तो वो मनोज सर हैं।
हाँ,
<laughs> मेरे मतलब मुझे फैमिली मैन के ज़रिए एक दोस्त, एक बड़ा भाई, एक फ़िलोसोफ़र, एक फ्रेंड, जो वो सारा कहते हैं ना टीचर, वो सब all rolled into one Manoj sir में मिला। और मतलब वो मेरी बहुत बड़ी कमाई है फैमिली मैन के थ्रू जो मुझे मिली है। और कुमुद मिश्रा जी मेरे बहुत करीबी दोस्त हैं, इनामुल हक मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं।
क्या एक्टर है यार।
अगर मैं अपने एक्टर्स में जो जो आप कह रहे हैं अगर, तो मैं इनको मतलब बहुत ही ज़्यादा नज़ और इनके साथ काम भी काफ़ी किया है और काफ़ी वक्त भी ज़्यादा बिताया है, तो उस वजह से आ, आ, मतलब शाहरुख सर के साथ जब मैंने काम किया था Jab Tak Hai Jaan में, तो मेरी एक तो पहला काम था और इतना बड़ा सेटअप था कि मेरी मैं वैसे ही थोड़ा सा बंद बंद रहता था और ज़्यादा मतलब ज़्यादा खुला नहीं था उस वक्त सेट पर, तो और थोड़ा डिस्टेंस बना के रखता था, पता नहीं किसी को क्या चीज़ बुरी लग जाए। <laughs> तो उस वजह से शायद वो मतलब वो बॉन्ड क्रिएट नहीं हुआ।
बॉन्ड,
But he was very sweet to me. बहुत मतलब जब भी हम शूट कर रहे होते थे, कोई सीन कर रहे होते थे, वो इतना प्यार से बात करते थे और, और मेरे डायलॉग्स में भी मतलब वो कुछ इम्प्रोवाइज़ करवाते थे कि अरे यार ये, ये, ये अच्छा है। तो मतलब he was making my dialogues better for me. मतलब मेरे लिए तो ये, और Shah Rukh Khan साहब कर रहे हैं तो इससे बढ़िया और क्या हो सकता है।
और ऋतिक का?
ऋतिक वाज अमेजिंग, बहुत मज़ा आया उनके साथ काम करके, और वो भी मतलब काफ़ी इनकरेजिंग थे। और जब हमने साथ में काम किया तो अगर मेरा क्लोज़अप लगा जबकि जिस, जिसमें उनकी ज़रूरत नहीं है, तब भी वो मतलब वो मौजूद रहते थे। इनफैक्ट मॉनिटर पे वो मेरा क्लोज़अप भी उन्होंने <laughs> दो तीन बार देखा, जो कि मुझे बहुत मतलब प्यारी चीज़ लगी उनकी और बहुत अच्छा लगा। और वो इतना इन्वॉल्व होते हैं फिल्म में शूट के वक्त, और वो बहुत प्रिपेयर होके आते हैं। ऐसा नहीं कि मतलब अभी अभी करते हैं लाइन, अभी देखेंगे और फिर मैं अच्छा मैं इस वक्त किस जोन में हूँ, वो सब वो he is all prepared when, when he lands on the set. तो वो बात मुझे उनकी बहुत अच्छी लगी और एज अ को एक्टर उन्होंने मुझे मतलब पूरी आ, मतलब शिद्दत के साथ वो, वो किया। और जो मेरे, मेरी सबसे नई दोस्त, मतलब मैं अगर आप दोस्त दोस्त जो कह रहे हैं, वो है हुमा कुरैशी। मतलब वो <clears throat> इतनी प्यारी, इतनी डार्लिंग और इतनी बढ़िया इंसान है कि मैं क्या बताऊं।
अरे वो तो बिंदास है यार।
मुझे तो इनफैक्ट जब इस फिल्म के लिए मुझे मुकेश छाबड़ा साहब के यहाँ से कॉल आया और, और उन्होंने बोला कि एक बहुत अच्छी फिल्म है और ये एक बार आके नरेशन सुन ले, तो मैं उनके ऑफिस गया।
हाँ।
पीयूष गुप्ता जो फिल्म के डायरेक्टर हैं, उन्होंने मुझे नरेशन दिया। मैं पागल हो गया, मतलब इतना, मतलब मैं तो मतलब गिर गया पैरों में कि भाई don't look anywhere else, please cast me, this is this is this is this is me, <laughs> I am Nalin Dalal, nobody can play Nalin Dalal.
हाँ,
<laughs> मतलब तो मैं उनसे बोल रहा था कि भाई बस मुझको कास्ट कर लो। फिर उन्होंने बोला नहीं, एक बार हमको ना एक, एक, एक रीडिंग करनी है आपकी, मतलब जो, जो Tarla प्ले करेंगी उनके साथ में एक बार रीडिंग एक बार देख लेते हैं, फिर मतलब फिर तो बोला ठीक है सर पक्का, तो आप जो बोले मैं, मैं तो कुछ भी करने को तैयार था Tarla के लिए। मतलब I was so moved by the script and the character they were offering me. मैं गा, गाड़ी में बैठा निकला, फिर मैंने फ़ोन करके जो मुकेश भाई के असिस्टेंट है उनको फ़ोन करके पूछा, अरे ये जो Tarla है वो कौन प्ले कर रही है?
तो तुम पूछे ही नहीं उसमें
<laughs> वो तो मैंने पूछा ही नहीं। <laughs> और उन्होंने बोला हुमा कुरैशी। बोला अबे माँ की आंख में आंसू आ गए मेरे। <laughs> मैंने बोला ये तो अब, अब तो नहीं होगा, हुमा कुरैशी इतनी बड़ी स्टार, इतनी लंबी और मैं इतना छोटा, कहाँ होगा कोई, ये तो पहली मतलब मैंने बोला यार इतना बढ़िया रोल है, ये इस वजह से नहीं जाना चाहिए।
और नहीं गया।
<laughs> हाँ, लेकिन जब हमने फिर जब मैं गया रीडिंग के लिए, जब हम मिले मैं और हुमा, वी कनेक्टेड इमीडिएटली. जब हमने साथ में रीड uh, करना शुरू किया, we started improvising, we started you know bonding, gelling, इतना क्विक था ना वो कि मतलब मुझे तो बहुत मज़ा आया। मुझे लगा कि शायद अब और भी लोग होंगे <clears throat> और फिर वो देखेंगे, फिर वो डिसाइड करेंगे। बट पीयूष गुप्ता और एवरीबडी मतलब देन सेड कि ये नलिन दलाल के लिए Sharib is the right choice. और I am I am really I can't thank them enough. Piyush भाई, मुकेश भाई, अश्विनी अय्यर मैम और नितेश भाई और आर एस वी पी से सब पाषाण जा, पाषाण और हसनैन, सबने मतलब जिन लोगों ने मतलब मुझे नलिन दलाल देने में मदद की ना, हुमा
<laughs> पर बहुत बिंदास है, उसका एटीट्यूड मुझे बहुत अच्छा लगता है भाई।
वो खतरनाक है, इतना मज़ा आया ना।
तुम
मुझे लगा कि साला बहुत स्टारी देगी एटीट्यूड मुझको, बट वो इतनी प्यारी है, इतनी मस्त, मुझे मतलब एकदम कमाल की को एक्टर मिली। और मैं चाहता हूँ कि हम बहुत सारा काम करें, चाहे उसमें मैं फिर से उनका पति ना बनूं, लेकिन I would love to work again and again with Huma. She is a wonderful co actor and a beautiful person.
uh, क्या बात है भाई, लग रहा है कि ये वॉकिंग टॉकिंग हुमा के पीआर एजेंट, मार्केटिंग एजेंट सब है भाई।
भक्त <laughs> हुमा भक्त, हो मालिक तेरे बंदे हम।
हाँ भाई, कंगना के साथ भी भाई, कंगना के साथ कैसे था?
बहुत बढ़िया था, बहुत बहुत मजा आया था उनके साथ।
थोड़े लोग एक्चुअली मैं कंगना को बहुत अच्छी तरह जानता हूँ, मेरी आ, दोस्त भी है वो, एंड एंड मुझे बहुत अच्छी लड़की लगती है, पर बहुत से लोग डरते हैं
हाँ हाँ यार, मुझे डराया गया था ऐसा, मुझे कुछ लोगों ने डराया था कि भाई उसके ना पास में मत जाना और उसको टच मत करना। कोई सीन में अगर ऐसा कुछ, अगर सीन में लिखा भी होगा ना डिस्क्रिप्शन में कि यू गो एंड मतलब ऐसे करके कि हाथ पकड़, हाथ पकड़ना या करना ही मत। <laughs> तो मैं इतना डरा डरा के भेजा था। जब पहला दिन था शूट का, वो इतना प्यार से मिली और इतना आ, पूरा दिन हमने जो जो काम किया वो इतना बढ़िया रहा, इतना कमा। मैं बोला कौन थे वो लोग <laughs> जो इतनी बुराई कर रहे थे इस बंदी की, इतनी प्यार, इतनी प्रोफेशनल हैं और आ, मतलब इतना क्या कहते हैं रिस्पेक्ट दे रही हैं मेरे अपने को एक्टर को, तो प्रॉब्लम क्या है? <laughs> मुझे तो बहुत मज़ा है।
उनको छुआ कि नहीं तुमने ऐसे ऐसे करके ऐसे?
<laughs> वो वो उसकी ज़रूरत सीन में नहीं थी ज़रूरत, तो वो, वो छुआ तो नहीं, बट वो ऐसा कोई प्रॉब्लम ही नहीं था यार, बिल्कुल।
यार एक चीज इंडियन,
वो इनफैक्ट वो मतलब वो बहुत प्यार से हग करती थी मुझे, तो मतलब ऐसा।
अरे तुम प्यारे हो भाई, तुम्हारे नाम ही होना चाहिए हगबल इंसान, वो वाला हग नहीं, इंग्लिश वाला हग भाई।
<laughs> हाँ या अंग्रेजी वाला हग।
हाँ समझो, तुम्हारा अंग्रेजी वाला हग। तुम वैसे हो, तुम्हें देखते ही मुझे लगता है साला इसका निचोड़ो पप्पी दो तीन ऐसे ही।
<laughs>
बट भाई इंडियन फिल्म इंडस्ट्री या हिंदी फिल्म इंडस्ट्री से अगर एक चीज है जो तुम कहते हो ये बेहतर हो सकती है, वो क्या है?
अभी काफ़ी उस दिशा पर हम चल रहे हैं मेरे ख्याल से, क्योंकि जैसे कि आ, मेरी मेरी Tarla में जो मेरी कास्टिंग है वो काफ़ी अनकन्वेंशनल है और क्योंकि काफ़ी काफ़ी लोग आ, अलग माइंड्स में थे कि शारिब को कास्ट करें या नहीं करें, बट फाइनली अगर उन्होंने ये डिसीजन लिया सबने मिलके, यानी कि लोग अब किरदार को और मतलब ज़्यादा तवज्जो दे रहे हैं, ना कि मतलब वो स्टार जैसा लगना चाहिए या he has to look a certain way, या अगर वो आ, मतलब you know Huma Qureshi का हस्बैंड बनाए तो उसको इस तरीके से दिखना चाहिए या उसको he should be at least as tall if not taller. तो आ, वो सारी चीज़ें हटके उन्होंने हटा के उन्होंने मुझे कास्ट किया है। तो मेरे ख्याल से ये एक बहुत उस दिशा में जो मैं चाहता था कि लोग मतलब बदलें या, या जो चीज़ आनी चाहिए लोग इनकलकेट करें अपने यू नो डिसीजंस में, तो वो अब हो रहा है। लोग काफ़ी अनकन्वेंशनल कास्टिंग कर रहे हैं और ये नहीं देख रहे कि ये कितना नाम है या इसके कितने फॉलोअर्स हैं या इसका कितना क्रेज़ है लोगों में। जो आ, किरदार आ, मतलब अगर कोई एक्टर किसी चीज़ में फिट बैठ रहा है किरदार में तो वो उसको कास्ट करें। मैं सिर्फ यही चाहूँगा कि ऐसा और हो, ऐसा कई बार हो, ऐसा बार बार हो, ऐसा सबके साथ हो, लगातार हो, <laughs> धुआंधार हो और अलग अलग कहानियाँ लोग चुनें। कहानियाँ हैं बहुत सारी हैं, थोड़ा और भरोसा करें। लोगों ने अभी भरोसा करना शुरू किया। मैं चाहता हूँ कि अगर आपने किसी कहानी को छुआ है या पकड़ा है कि हाँ यार ये कहानी थोड़ी अनकन्वेंशनल है, तो जब उसको आप बनाते हैं तो जब उसके प्रमोशन का वक्त आता है, गो ऑल आउट, तब आप हाथ मत बांधिए कि यार ये इसको ना इतना ही प्रमोट करेंगे, अब इसको ना इससे ज़्यादा पुश नहीं करना है। जब आपने मतलब दे रख दिया है हाथ तो फिर उसको मतलब पूरा ऐसे करके कि भाई जा, ऐसे करके पूरा पुश करिए, ये मैं चाहता हूँ।
आखिरी सेगमेंट सिड के का अंगार, let's do this. Favourite actor इस कंट्री में तुम्हारा कौन है? Best actor according to you?
Favourite actor बोलूँगा, बेस्ट एक्टर तो सबके अपने अपने, और बेस्ट बोलना मेरे को पता नहीं, लेकिन मैं बचपन से मतलब ना एक अगर if you just want me to give one name तो मैं कमल हासन साहब का नाम लूँगा।
जी,
मैं मतलब जब से मैंने एक दूजे के लिए देखी, मैं पागल हो गया भाई उस बंदे का। और मैं मतलब जो ये आजकल लोग सबटाइटल्स के साथ फिल्में देखते हैं और फॉरेन फिल्में देखते हैं, <laughs> मुझे तो सबटाइटलिंग की आदत जो है, सबटाइटल के साथ फिल्म देखने की आदत कमल हासन साहब ने लगाई। मैं बचपन में दूरदर्शन पे जब उनकी फिल्में आती थी, सारी तमिल फिल्में मैंने उनकी सबटाइटल के साथ देखी, तो मेरी आदत तब से <laughs> सबटाइटल के साथ फिल्म देखने की पड़ गई।
கமல் அண்ணா எல்லாம் சௌக்கியமா? நீங்க கூட என்னோட ஃபேவரட் தான். ஓகே, या craziest rumour about yourself?
<laughs> Craziest craziest rumour मुझे याद है, मैंने एक यूट्यूब चैनल पे देखा कि <clears throat> मेरे मेरे मतलब कुछ पाँच करोड़ का मेरा बंगला है <laughs> और वो सब दिखाया है, मैं मेरी तस्वीर है, मेरी फैमिली की तस्वीर है, बीवी बच्चे सब सही लिए उन्होंने। <laughs> मेरा घर उन्होंने कोई बड़ा सा महल जैसा कुछ दिखाया, चार कार्स खड़ी हुई है, एक मर्सिडीज है, एक बीएमडब्ल्यू है, एक फरारी है <laughs> और, और मेरा कुछ पंद्रह बीस करोड़ का मतलब एनुअल टर्नओवर है। <laughs> मैं बोला भाई ये काश कि ये तेरी सारी बातें सच हो जाए।
झूठ बोल रहा है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ये देख रहा है तो भाई कवर कर रहा है, ये इतना ही कमाता है।
<laughs>
एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली, बहुत इंपॉर्टेंट है कि बीवी बीवी रही फोटो में, <laughs> वो जरूरी है भाई।
हाँ, बीवी सेम बीवी रखी। <laughs> नहीं तो बहुत <laughs> वो आ जाती थी पहुँच के डंडा देने। <laughs>
Last time you cried,
Last time I cried, मैं यार मतलब I cry at the drop of a hat, ऐसा मतलब एक फिल्म की थी मैंने, मैं वैसे ही काफ़ी इमोशनल सा बंदा हूँ, लेकिन जब एक फिल्म की थी मैंने दरबान, जिसमें मेरा जो किरदार था एक फादर का रोल कैरेक्टर मैंने प्ले किया था, और बहुत ही इमोशनल कहानी थी, बहुत ही इमोशनल कैरेक्टर था।
मैंने ऐसे क्या,
वो फिल्म के बाद में मैं थोड़ा और ज़्यादा अंदर से मतलब ना वो अंदर से मेरी वो फिल्म निकली नहीं, तो मैं थोड़ा और भावुक हो गया। तो मैं बहुत छोटी-छोटी बातों पर मतलब आँखें भर आती हैं मेरी। The last time I cried जब ये Tarla का ट्रेलर मैंने देखा, तो मतलब मैं, मैं इतना खुश था ना, जब जिस दिन ट्रेलर आया तो मेरा जो बेस्ट फ्रेंड है जावेद, उसने मुझे फ़ोन करके बोला अबे साले तू तो हीरो बन गया।
जैसे कि
<laughs> तो वो मुझे मतलब मुझे इतनी खुशी हो रही थी, जिस किस्म से मेरे दोस्तों ने मुझे मतलब जो फ़ोन करके जो बातें की, जो उन्होंने सोशल मीडिया पे जिस तरीके से उन्होंने वो अपने अपने जज्बात एक्सप्रेस किए ना, वो मेरे लिए कुछ कुछ इतने प्यारे थे कि मतलब मैं मतलब मेरी आँखें भर आ रही थी काफ़ी। <laughs>
नवाज भाई के बारे में बोलो ना यार,
अरे नवाज भाई तो ख़तरनाक चुम्मी, एकदम इतना मज़ा आया ना उनके साथ अफवाह में काम करके, मतलब बहुत बहुत हमने मतलब ये एक दिन हमारा डे ऑफ था तो हम उनके होटल रूम में बैठे थे, मैं, सुमीत और नवाज़ भाई, और हमने इतना मतलब फिल्मों के बारे में, acting के बारे में और मतलब ऐसी सारी चीज़ों के बारे में हम बात कर रहे थे।
चिल्लर है, चुम्मी है।
तो हमने रियलाइज़ किया कि यार ज़्यादातर लोग जब बातें करते हैं तो सब कोई गॉसिप करता है, ये करता है, इतना कोई फिल्मों के बारे में या कोई या कोई एक फिल्म देखी या और इस एक्टर ने ऐसे बोला था, ये वाला कॉन्वर्जेशन तो बहुत टाइम से किसी से किया ही नहीं था। हम लोगों ने मिलके एक इतना क्रिएटिव और इतना कंस्ट्रक्टिव कॉन्वर्जेशन उस दिन किया था, बहुत मज़ा आया था। वो बहुत ही प्यारे इंसान है यार।
लास्ट वन क्रिटिसिज्म जो तुमने अपने बारे में सुनी वो क्या है?
वन क्रिटिसिज्म, एक में किसी ने मतलब कोई एक फिल्म के लिए शायद किसी ने बोला था कि मतलब बहुत ही हैम किया है और बहुत ओवर acting की है, ऐसा ही कुछ था।
ओवर acting किया
<laughs>
लगता है ये सब कि नहीं?
हाँ, नहीं नहीं, मुझे मैं जो भी अगर जो भी क्रिटिसिज्म्स आते हैं मैं उनको हर तरीके से, अच्छे वाले बुरे वाले, मैं तो एक रिव्यू नहीं छोड़ता हूँ भाई, तो जो भी लिख रहे हो ना <laughs> मैं सब पढ़ रहा हूँ और मुझे बहुत अच्छा लगता है क्योंकि अच्छा बुरा दोनों पढ़ के कि अच्छे से लगता है कि हाँ चलो ये जो किया था ये करेक्ट किया था, जो इनको अच्छा लगा। बुरा से ये होता है कि यार ठीक है, हाँ ये मुझे खुद कई बार लगता है कि हाँ यार ये चीज़ तो थोड़ी मिस हो गई, तो इसको थोड़ा और ठीक करेंगे अभी आगे अगली अगली बार जब जो भी होगा। तो मैं तो दोनों चीज़ों को लेता हूँ और आगे बढ़ता हूँ। <laughs>